हेलो अब्रीवन जय हिंद आज है 25 अगस्त और आज किस वीडियो में हम 25 अगस्त से बनने वाले करन्ट अफेर के सभी इंपोर्टन कोश्चन्स को कवर करेंगे क्यों ग्रिविजन करते हैं 24 अगस्त के कोश्चन्स का कल हमने पढ़ा था यह की भारत का जो पड़ोस ही बांग अभी हाली में आइनस वागीर ने सबसे लंबे समय तक तैनाती का रिकॉर्ड बनाया है ओडम फेस्टिवल केरल में मनाये गया प्रेगनेंट महिलाओं के लिए आरसीवी टीके को मंजूरी देने वाला पहला देश अमेरिका बना है थाइलेंड के प्रधान मंत्री रेथा थाविसिन बने है चांद के साउथ पोल पर लेंडिंग करने वाला पहला देश भारत बना है चुनाव आयोग ने अपना नैशनल आइकॉन बनाया है सचिन तंदूलकर को पंद्रवा ब्रिक्स समेट जोकि साउथ एफ्रिका के जोहांस बर्ग में आया जीत हो रहा है अंड यह भी मैंने आपको वहीं पर शेयर कर दी थे चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल राश्ट्री बाग संड्रक्षन प्राधिकरण ने धौलपूर करॉल रिजर्व को किस राज्जिका पांचवा टाइगर रिजर्व घोशित किया है तो यह जो राश्ट्री बाग संड्रक्षन प्राधिकरण है शौट में आप इसे एंटी सीय के नाम से जानते हैं नैशनल टाइगर कंजर्वेशन अथौरिटी तो इसने अभी हाली में राजिस्थान के धौलपूर करॉल रिजर्व को राजिका पांचवा टाइगर रिजर्व है जो कि घोशित कर है बफर शेत्र कोर शेत्र क्या है देखी एकदम सेंटर में होगा कोर शेत्र इसके बाहर बफर शेत्र तो कोर शेत्र में ना इंसानी गतिविधियां शामल नहीं होती है मतलब कि human activities किसी तरह से नहीं हो सकती बलकि इसके बाहर का जो बफर शेत्र है यह human activities हो सकती है बस यही फर्क है दोनों में तो राजस्थान का ये पांचवा टाइगर रिजर्व बना है इसके पहले जो चार है इसमें रामगड विजधारी वाइल लाइफ सेंशुरी मुकुंद्रा टाइगर हिल्स रडधंबॉर और सारिस का टाइगर रिजर्व शौंदर है राजस्थान भारत क के तरफ ही निगरानी रखते हुए इसने सबसे बड़ी स्वास्थ योजना चिरंजी स्वास्थ योजना इसके शुरुवात की थी मानगड की पहाड़ियां राश्ट इसमारग घोशित किया गया था इसे बायो फ्यूल पॉलिसी लागू करने वाला ये पहला राज्य है न कर देंगे इसमें अब टाइगर रिज़र्व की बात की जा रही है तो भारत में टोटल तीर पंघ दीर्पंट यन की 53 टाइगर रिजर्व हैं जो 53ट बात्राइगर रिजर्व है ये हरानी पूर वाइलल डैस सिंचरी मैं यहां क्यों लिखना चाहिए मैं आप्शन में क्य करती है अब टोटल टाइगर कितने हैं ये भी मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ टोटल टाइगरों की संख्या भारत में 3682 जिसमें कि सबसे जादा टाइगर यानिकी 785 टाइगर यह मध्यप्रदेश में हैं हाला कि पहले भी मध्यप्रदेश में ही थे सबसे जादा ये 546 जो कि अब बढ़ करके 785 हो गए हैं उत्तर प्रदेश में इस्तित है रानीपूर वाइल लाइफ सेंचुरी क्यों चर्चे में था क्योंकि ये तिरपनवा टाइगर रिजर्व बना था भारत का चववनवा टा टाइगर रिजर्व गुजरात मेदिया आप रिलेट करें स्टाटिक में तो गिर वनसदा ब्लैक बख मरीन नेशनल पार्क के यहां से आप रिलेट कर सकते हैं आगे चलते हैं नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल याने कि NGT के निया ध्यक्ष कौन मनें है देखें इसके पहले आपने पढ़ा शियो कुमार सिंग अभी थोड़े टाइम के लिए नियुक्त हुए थे अभी एट प्रेजन्ट ये बने हैं जश्टिस प्रकास श्रिवास्तों NGT इसे परेवरणी अदालत भी कहा जाता है जिसे हाई कोट के समान शक्तिय हैं जोकी प्राप्त है 2010 में स्थ रामसर इस्थलों की निग्रानी न रख पाने के कारण केरल पर 10 करोड का जुर्माना लगाया था केरल ने किसका ध्यान नहीं रखा था तो रामसर इस्थलों में शामिल यहां का जो विम्बनाद लेक है विम्बनाद और अश्टमुदी लेक इस पर मैनेजमेंट यह नहीं कर पाया था जिसके बाद से इस पर 10 करोड का जुर्माना लगाया गया था भारत का पहला सोदेशी विक्सितिनी की सोदेश रुपसे विक्सिति जो इट्रेक्टर है CSIR प्रिमा ET11 किसने लॉंच किया है तो यह भी हाली में केंद्री मंत्री ज ERI यह निकि Central Mechanical Engineering Research Institute ने डिवलप किया है यह टेक्टर कचरा पुनर चक्रन इसका क्या मतलब हुआ गार्बेच की रिसाइक्लिंग कर सकता है ड्रिप से चाई आम और कमल जैसी जो जिनोम अनुक्रमिक खेती कहने का मतलब है इसमें sequential farming और इसी के समेट विस्ट प्रोध्योग की करन्थवा डिफिकल्ट हिंदी लिखी है इस पेसिविक टेक्नालोजी पर यह ध्यान केंद्रित करेगा जितेंद्र सिंग हमारे केंद्री मंत्री है जिन्हों सवदेश रुप से विक्सित MRI कुस दिन पहले लॉंच किया था हमारे प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी द्रौपदी मुर्मू यह हमारी राष्ट पती हैं जिने साउथ अमेरिकी कंट्री सूरी नाम ने अपने सर्वोच्च संबान से संबानित किया है आगे चलते हैं विश्व जल्स अपताह दिवस अभी अगस्त के महिने में मनाये गया है 20-24 अगस्त तक और यह मनाये जाता ह द्रौपदी में स्टॉक होम इंटरनेशनल जल्संसितान के द्वारा इंटरनेशनल वाटर इंस्ट्यूट के द्वारा जिसका मुख्याल है स्वीडन स्टॉक होम में है और 1991 फॉर्मेशन यह टॉर्गनी होल्म ग्रेन इसके निदेशक हैं इतना डेप्थ में नहीं पूछ जाता है एक्जाम में यहां से आप याद रखे जल्शप्ता की थीम सीड ऑफ चेंज है यह में टाइटल हुआ सीड्स ऑफ चेंज इससे भी जादा इंपॉर्टेंट आपको याद रखने की जुरत है कि विश्व जल दिवस यानि कि वर्ल्ड वाटर डे जो की हर साल 22 मार् इसकी थीम डाइक्ट ही है एक्जाम का पार्ट बनती है तो विश्व जल दिवस की थीम थी ऐसेलेटिंग चेंज आगे चलते हैं खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदला गया है और ये बदल करके अस्मिता महिला लीग कर दिया गया है केंद्री युवा कारिक्रम और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने इस महिला लीग, खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल करके असमिता महिला लीग करनी की घोशना की है यहां से थोड़ा सा हम खेलो इंडिया को रिलेट करें तो देखें, खेलो इंडिया यूथ गेम से यहां से रिलेट कर सकते हैं, इसके वसे पांच एडिशन हो चुके हैं, पहला एडिशन इसका आयजित किया गया था दिल्ली में, दूसरा एडिशन इसका आयजित किया गया था महरास्ट भी मतब दिल्ली से तो शुरुवात ही हुई थी आप कह सकते हैं पर तीसरा एडीशन इसका आजित किया गया था असम में असम की गुवाहाटी में चौथा एडीशन पिछले ही साल आजित किया गया था हरियाना के पंचकुला में और पांचवा एडीशन इसका आजित किया गया था अभी मद्र प्देश के भॉपाल में इससे मिलता जुलता आप रिलेट कर सकते हैं खेलो इंडिया युनिवर्स इडीशन हो चुके हैं पहला एडीशन आजित किया था ओडिशा की राजधानी भूबनेश्वर में दूसरा एडीशन इसका आयोजित कि किया गया था करनाटक की राजधानी बैंगलॉर में और तीसरा एडिशन जो कि इस साल हुआ है यह आएजित किया गया है उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में जिसमें कि पंजाब युनिवर्सिटी चंडीगड यह टॉप पर रही है जबकि मद्यप्रदेश में आए पश्यमंगाल के कोलकाता में ब्रह्म कुमारी संगठन के द्वारा इस अभ्यान के शिरुवात की गई है इसका उद्देश है समाज में और देश में नसीली दवाओं की दुरुप्यों के बारे में मुद्दो को संबोधित कर रहा है पश्यमंगाल जिसकी राजधानी कोलक यह बसी हुई है हुगली नदी के किनारे इसी हुगली नदी पर आपके सकते हैं कि पहला अंडर्वाटर मेट्रो इस साल के अंतर तक लॉंच हो जाएगा मुख्यमंत्री ममतब अनर्जी है अभी ADR के रिपोर्ट थी जिसमें यह बताया गया था कि भारत में सबसे अधिक पै एउस है कि यहां से इंपॉर्टन नेशनल पार्क के दिए आप रिलेट करेंगे तो सिंगलीला नेशनल पार्क भकसा गौरुमारा जलता पारा ये कुछ important national park है अच्छा GI tag भी तो आप relate पर सकते हैं भारत में पहली बार GI tag ये पश्रमंगाल को ही मिला था मतलब पश्रमंगाल की दारजिलिंग चाय को 2004 में ठीक है और भारत में दूसरा पंडुक भी संगरहाल है ये पश्रमंगाल में ही बनेगा पहला कहा है तो ये विश शाखा पट्नम में हो जाएगा options के थूए दी हम डिसकस करें तो प्रेसेडंट द्रौपदी मुर्मो ने दिल्ले से कैच दार रेन अभियान के शुरुआत की थी राजस्थान की राजधानी जैपूर में इन्होंने सम्विधान पार्क का उद्गाटन किया था और जहार ख हाई कोट का उद्गाटन किया है द्रौपदी मुर्मू सूरी नाम का सरवच सम्वान ये तो मिला ही है ये देश की दूसरी महिला राज़्ट पती है प्रतिभा पार्टिल के बाद और ओवरॉल देखे तो पंद्रहवे क्रम की है और देश की पहली महिला आदिवासी राश करनाटक है अभी दो-तिन दिन पहले ये नियूज आई है कि ये केंदर सरकार की नई सिक्षा नीती को समाप्त करेगा और नई सिक्षा नीती बनाएगा तो ऐसा फैसला रिसेंटली करनाटक गौर्मेंट के द्वारा किया गया है हाला कि तमिल नाड़ो और केरल जैसे राज धानी बैंगल और मुख्यमंत्री यहां के हो जाएंगे सिद्दार महिया रिसेंटली बनें कॉंग्रेस की सरकार आ चुकी वहां पर भाजपा की सरकार कशाशन कत्म हो चुका है और फसल बीमा योजना के क्रियानवन में ये टॉप पर है जस्टिस इंडिया रिपोर्ट में अरियाना में गुजरात के सूरत में दुनिया की सबसे बड़ी ओफस बल्डिंग है जो कि ये बनने जा रही है महराश्ट के दि हम बात करें क्या रिलेट करेंगे महराश्ट ने अभी हाली में पहला उद्योग रत्न अवार्ट से रतन टाटा जी को सम्वानित किया है आग कोई चेंज नहीं किये गए तो रोवर इसमें हो जाएगा प्रग्यान लینडर इसमें हो जाएगा विक्रम जुरॉंग ये रोवर है किसका चाइना चाइना का रोवर जो कि पिछले साल चर्चे में था आटमस यह चंडर मिशन है ली मून मिशन नासा का नासा अमेरिका की य भारत की स्पेस एजिंसी इसरो हजिस का मुख्याल है बैंगलोर करनाटिका में 1969 इसका फॉर्मेशन यह है एस सोमनाथन इसके अभ्धिक्ष है वायकॉम 18 ने अपने वर्टिकल डिश्टल वर्टिकल का CEO रिसेंटली किरन मनी को बनाया है वायकॉम 18 2007 फॉर्मेशन यह है के CEO सत्या नडेला जबकि गूगल के CEO यह हो जाएंगे सुन्दर पे चाहिए लास्ट का प्रश्ण में रवजन के रखा है FIH ने जो मेंस होकी रैंकिंग रिलीज की इसमें नीदर लेंड टॉप पर है भारत को तीसरे इस्थान पर रखा गया है फीफा मेंस रैंकिंग में टॉप पर अर्जेंटीना भारत को 99 प्लेस पर रखा गया FIH ने की इंटरनेशनल होकी फडरेशन 1924 फॉर्मेशन यह रहा है लौजन स्विजले लंड में हैट पॉर्टर तैयाब इक्राम अध्धक्ष है इस रैंकिंग भारत तीसरे है FIH मैंस होकी वर्ल्ड कप जो आपका दुनिया का पहला हुमनाइट पाइलर जिसका नम पीबोर्ट किस ने लॉंच किया है आंसर इसका कॉमेंट बॉक्स में बताएं हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ताइंको सो मच